Hello friends, welcome back to our channel, this is Rev Studies and आज की वीडियो में हम कुछ एक सोर्सेज के बारे में बात करने वाले हैं जो आपके International relations के सिलेबस के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। सो फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। एंड सबसे जो फर्स्ट साइट है उसका नाम है institute of peace and conflict studies. So मैं इस साइट को ओपन कर लेता हूँ और आपको बताता हूँ कि इसका इंटरफेस है वो कैसे दिखता है। सो ये गूगल पे मैंने ओपन कर लिया है और इस साइट की एक ख़ास बात यह है कि यहाँ पर आप International relations प्लस आपके इंटरनल सिक्योरिटी के कुछ एक टॉपिक्स हैं वो आप देख सकते हो। फॉर एग्जांपल आप देख सकते हो साउथ कोरिया का एग्जांपल ले सकते हो, यहाँ पर एक टॉपिक चल रहा है जैसे कि साउथ कोरिया जापान रीअप्रोचमेंट, ये वाला टॉपिक देख सकते हो आप। प्लस आपके जो इंटरनल सिक्योरिटी से रिलेटेड कुछ एक टॉपिक्स होते हैं वो भी आपको यहाँ पर मिल सकते हैं, वो भी इसमें डिस्कस किया जाता है। जैसे माओइज्म हो गया, लेफ्ट विंग आपका एक्सट्रीमिज्म हो गया, ये सब आप इसमें डिस्कस किया गया है। जैसे आप देख छत्तीसगढ़ माओइस्ट चैलेंज, वो भी आपने इसमें डिस्कस किया गया है। एंड इसमें काफ़ी जो रिनाउंड ऑथर्स होते हैं उन्होंने अपने जो आर्टिकल्स होते हैं वो लिखे होते हैं, तो आपको एक जो अपना ओपिनियन बिल्ड करने के लिए काफ़ी हेल्पफुल रह सकता है, ठीक है। एंड सेकंड सेकंड है उसका नाम है आपका orfonline dot org और ये साइट भी मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। ये है साइट का कुछ एक इंटरफेस और इन साइट को आप मोबाइल पे भी चला सकते हो और यहाँ पर कुछ एक टॉपिक्स डिस्कस किए गए हैं। और इस साइट की खासियत ये है कि यहाँ पर आप आ, किसी भी बैटल या फिर इशू के पीछे जो आपके इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू होता है वो इस साइट में आपको दिखाया गया होता है, ठीक है। एंड थर्ड जो साइट है उसका नाम है institute for defence studies and analysis और इसमें आपको डिफेंस से रिलेटेड भी कुछ एक जो आपका पर्सपेक्टिव मिलता है आपका International relations में वो आपको मिलेगा इस इस साइट में। एंड फोर्थ जो साइट है उसका नाम है Indian council of world affairs, जिसमें आपके जो जनरल से टॉपिक रहते हैं आपके वर्ल्ड अफेयर्स में क्या क्या चल रहा है उसके बारे में इसमें डिस्कस किया गया होता है, Indian council of world affairs. And fifth जो साइट रहती है उसका नाम है आपका ministry of external affairs, जहाँ पर आपके कोई विजिट्स वगैरह हो रहे होते हैं आपके इंडिया में, उनको आप देख सकते हो। प्लस उनके पीछे जो आपकी हिस्ट्री होती है उसमें भी आपका ministry of external affairs आपको पूरी इन्फॉर्मेशन देती है, आपको पूरा।